हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं Balapir Electronics चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों हमारे पास एक CRT TV आया है रिपेयर के लिए। यह दोस्तों ओनिडा कंपनी का टीवी है, लेकिन दोस्तों इसमें चाइना किट लगा हुआ है, ठीक है। और इसमें दोस्तों समस्या आया है कि इसमें से टीवी में से धुआं दे रहा था, ठीक है। जिसका टीवी है उस व्यक्ति का कहना है कि जब हम टीवी चालू देख रहे थे तो टीवी में से अचानक दोस्तों धुआं निकलना शुरू हो गया, तो टीवी को बंद कर दिया गया और टीवी चेकिंग के लिए अब मेरे पास आया है। तो दोस्तों चलिए हम इस टीवी में सबसे पहले सीरीज सप्लाई देंगे। सीरीज बोर्ड से सीरीज सप्लाई देंगे। सीरीज बल्ब हमारा देखिए यहाँ पर लगा हुआ है, यह है सीरीज बल्ब और वह सीरीज बोर्ड है। तो हम इसी से दोस्तों इसमें सप्लाई देंगे। अगर इस टीवी में सप्लाई लेगा तो सीरीज बल्ब दोस्तों हल्का जल के और बंद हो जाएगा सीरीज बल्ब, तो दोस्तों टीवी में पावर आ जाएगा, टीवी चालू हो जाएगा। अगर हमारा बल्ब बहुत देर तक जलते हुए रह जाएगा तब दोस्तों हमको टीवी में शॉर्ट मिलेगा। शॉर्ट के लिए हमको चेकिंग करना पड़ेगा। तो टीवी में मेन प्रॉब्लम शॉर्टिंग का ही है दोस्तों। आइए, ये टीवी का प्लग पिन है, देखिए हम इसमें सप्लाई देते हैं। चलिए अब हम इसमें सप्लाई देते हैं। ये देखिए, ये हम इंटर कर दिए, इस स्विच को ऑन कर रहे हैं। तो देखिए सीरीज बल्ब हमारा जल गया, ये जल के बंद हो जाना चाहिए। तो दोस्तों ये बल्ब बंद नहीं हो रहा है, सीरीज बल्ब जलते हुए रह रहा है। कुछ देर तक देखते हैं इसको। तो देखिए दोस्तों बल्ब अभी भी जल रहा है, कुछ देर से हम देख रहे हैं, लेकिन बल्ब दोस्तों बंद नहीं हो रहा है। यानी दोस्तों इस टीवी में शॉर्ट है। अगर फुल सप्लाई हम इस टीवी में देंगे तो टीवी में दोस्तों आगे फिर शॉर्ट लग जाएगा और, और चीज जलेगा, फ्यूज भी खराब हो सकता है या दोस्तों आगे सर्किट भी और ज्यादा जला सकता है। तो दोस्तों इसमें शॉर्ट है एकदम दोस्तों हंड्रेड परसेंट इसमें शॉर्ट है। तो आइए टीवी खोल के आपको दिखाते हैं कि आखिर इसमें शॉर्ट है क्या, ठीक है। देखिए बल्ब अभी भी नहीं बंद हो रहा है। तो हम टीवी का सप्लाई काट के और टीवी खोल के आपको दिखाते हैं। दोस्तों देखिए इस टीवी का हम सारा नट खोल दिए हैं। चलिए कैबिनेट को बाहर निकालते हैं। ये देखिए, ठीक है। और दोस्तों कैबिनेट खोल के निकालने हैं तो ये महक रहा है, जला हुआ टाइप के, प्लास्टिक जैसे जलता है। और जब प्लास्टिक जलने के बाद महक निकलता है वैसे दोस्तों इसमें से महक आ रहा है। और जला हुआ पार्ट भी दोस्तों हमको लौक गया है कि क्या जला हुआ है। चलिए दिखाते हैं आपको। इसका दोस्तों जला हुआ है डिकोजिंग कॉइल। देखिए ये कॉइल दोस्तों जो पिक्चर ट्यूब के चारों तरफ बने हुए रहते हैं, ये देखिए जला हुआ है, देख रहे हैं इसका प्लास्टिक। और यहाँ दोस्तों तार रहता है, देखिए जल कर राख हो गया है, देख रहे हैं। इसमें कॉइल रहता है, डिकोजिंग कॉइल, सारा शॉर्ट कर गया है, जल गया है। ये पूरी तरह चारों तरफ दोस्तों जला हुआ है एकदम, देख रहे हैं। इसी से दोस्तों धुआं निकल रहा है और यही दोस्तों महक रहा था।
और इस डिकोडिंग कॉइल का काम है दोस्तों कलर को एडजस्ट करके रखना। कलर जो डिस्पैच हो जाता है स्क्रीन पर तिरंगा टाइप के आ जाता है, कहीं दोस्तों आपको लाल धब्बा आ जाएगा, कहीं ग्रीन धब्बा आ जाएगा, कहीं ब्लू धब्बा आता है स्क्रीन के ऊपर, उस दोस्तों धब्बे को यह कंट्रोल करके रखता था, धब्बा नहीं आने देता था। यही डिकोडिंग कॉइल का काम है। तो दोस्तों यह पूरी तरह हमारा जल चुका है, देख रहे हैं, देख रहे हैं पूरा जला हुआ है। तो दोस्तों अब हम करेंगे यह कि डिकोडिंग कॉइल का जो सप्लाई लाइन जो दिया जाता है, इस सप्लाई लाइन को हम पहले कट कर देते हैं। डिकोडिंग कॉइल का connection power supply AC supply से कनेक्टेड रहता है और पीटीसी के जरिए दोस्तों इसको करंट दिया जाता है। और डिकोडिंग कॉइल में दोस्तों जब करंट जाता है तो एक प्रकार का मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न होता है, मैग्नेटिक तरंग उत्पन्न होता है, चुंबकीय तरंग, जिसके कारण दोस्तों स्क्रीन पर धब्बा आने से रोकता है। तो आइए सबसे पहले इसको काट देते हैं। तो देखिए दोस्तों यही इसका कनेक्शन है, तो इसको दोस्तों हम कट कर देते हैं। ठीक है, अब दोस्तों हम टीवी में सप्लाई देते हैं और देखते हैं कि टीवी हमारा चालू होता है कि नहीं, कि टीवी में अभी भी शॉर्ट दिखाता है। तो हम इसका जो एसी पावर पिन है देख रहे हैं, ये एसी मेन कोड, इसको दोस्तों अब चलिए सप्लाई लाइन में हम यहाँ पर लगाते हैं। ठीक है, चलिए इसको ऑन करते हैं। तो देखिए दोस्तों हम इसको ऑन कर दिए हैं, इसमें सप्लाई लाइन आ गया है, सीरीज बल्ब हमारा नहीं जल रहा है, देख रहे हैं, इसके हम सप्लाई दे दी, सीरीज बल्ब नहीं जला और टीवी दोस्तों हमारा चालू हो गया है। टीवी की स्क्रीन पर दोस्तों लाइट आ गया है, लेकिन दोस्तों डिस्पैच हल्का दिखा रहा है शीशा होने के कारण। देखिए देखिए अभी दोस्तों स्क्रीन हट गया है, फिर से चालू करके दिखाते हैं। तो हम फिर से सप्लाई काट दिए हैं, फिर से स्टार्ट कर दिए हैं टीवी, और देख लीजिए, देखिए देखिए तो थोड़ा सा डिस्पैचिंग दिखा रहा है। ठीक है, तो इसको दोस्तों शीशा से हटा देते हैं, क्योंकि दोस्तों लाइट रिफ्लेक्स करने के कारण मैग्नेटिक फील्ड बनता है, जिसके कारण दोस्तों ये डिकोडिंग कॉइल खराब होने के कारण और शीशा में सामने हम देख रहे हैं, इसलिए दोस्तों लाइट रिफ्लेक्स करके और थोड़ा सा डिस्पैच करता है, इसलिए दोस्तों इसको डिस्पैच शीशा से हटा कर देखते हैं कि आ, हमारा स्क्रीन पूरी तरह ब्लू आता है कि नहीं, कि डिस्पैच आता है। ठीक है, देखिए दोस्तों हम शीशा से हटा के सामने कर दिए हैं, चलिए इसमें सप्लाई देते हैं। तो दोस्तों हम इसमें सप्लाई दे दिए हैं, अब देखते हैं कि डिस्पैच आता है कि एकदम पूरी तरह सही है। अगर पूरी तरह सही होगा तो छोड़ देंगे। देखिए दोस्तों ये पूरी तरह ब्लू स्क्रीन है, इसमें कल, नेचुरल कलर इसमें आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे ही दोस्तों ये टीवी चलेगा आराम से। ठीक है, और यदि दोस्तों डिस्पैचिंग कॉइल अगर लगाना है तो कहीं से पुराना पिक्चर ट्यूब से निकाल कर और इसमें बैठा देंगे, यह पूरी तरह दोस्तों ओके हो जाएगा। तो केवल दोस्तों इसका डिकॉजिंग कॉइल खराब था, ठीक है। आगे टीवी के सर्किट में किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो बाईं साइड अंगूठे के निशान को टच कर एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन ऑल करें ताकि आपको नई वीडियो का मैसेज दोस्तों मिलते रहे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों आपको बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।